एक बार की बात है, माया नाम की एक छोटी लड़की थी जो एक छोटे से गांव में रहती थी। माया के बड़े सपने थे कि वह doctor बने और अपने समुदाय के लोगों की मदद करे। हालांकि उसका परिवार गरीब था और उन्हें अपना गुजारा करने के लिए संघर्ष करना पड़ता था। आर्थिक तंगी के बावजूद माया ने स्कूल में कड़ी मेहनत की और अपनी पढ़ाई में अव्वल रही। उसने बाधाओं को पार करने और अपने सपने को पूरा करने का दृढ़ निश्चय किया। लेकिन तब त्रासदी हुई जब उसके पिता बीमार पड़ गए और वे उनके इलाज का खर्च नहीं उठा सके। माया को अपने पिता की देखभाल करने के लिए स्कूल छोड़ना पड़ा और अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए अजीबोगरीब काम करने पड़े। doctor बनने का उसका सपना टूटता हुआ लग रहा था क्योंकि उसने अपने पिता की सेहत को दिन ब दिन बिगड़ते देखा। आखिरकार माया के पिता का निधन हो गया, जिससे वह तबाह और निराश हो गई। उसे लगा कि उसके सारे प्रयास व्यर्थ हो गए हैं और उसे गरीबी और निराशा से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा था। हालांकि माया का लचीलापन और दृढ़ संकल्प कभी कम नहीं हुआ। एक दयालु पड़ोसी के समर्थन से वह वंचित छात्रों के लिए छात्रवृत्ति कार्यक्रम में दाखिला लेने में सक्षम हुई। कई चुनौतियों का सामना करने के बावजूद माया ने अपनी शिक्षा पूरी करने और doctor बनने के अपने सपने को पूरा करने के लिए अथक परिश्रम किया। सालों बाद माया एक योग्य doctor के रूप में अपने गांव लौटी और जरूरतमंद लोगों को चिकित्सा सेवा प्रदान करने के लिए दृढ़ संकल्पित थी, जैसा कि वह हमेशा से चाहती थी। रास्ते में उसने जिन दुखों और संघर्षों का सामना किया, उसके बावजूद माया की कहानी दृढ़ता, आशा और मानवीय भावना की शक्ति का प्रमाण है।